बिहार सरकार की मंतरी हो या फिर प्रदेश की मुख मंतरी इस वात को बड़े ही गर्द किसाथ करते हैं प्रदेश के किसी भी कौने में आप राधानी पटना में एक दिन में आप अपना काम करवा कर आ सकते हैं और जा सकते हैं यहां के लोगों को खासकर जाम से निजात दिलाने के लिए कुछ परियजना शुरू की गई है इसके तहत बिहार सरीक में बहुत ही जल्द एक नए अफलाई ओबर बनाया जाएगा इस फ्लाई ओबर के निर्मान पे लेकर बीचली के पूल को सिफ्ट किया जा रहा है इसका निर्मान सहर के राची रोड पर होगा यह बिहार सरीक बस अस्टेंड से सोग्रा कॉलेज तक के लिए बनाया जा रहा है अस्मार्ट सिटी के कहते जो प्रस्तावित है उसके अमसार सहर के सरकारी बासस्टेंड के पास फ्लाई ओबर का अधार होगा जबकि सोग्रा कॉलेज के पास चौराय के पास इस पूल का अंध होगा इस फ्लाई ओबर की लंबाई एक किलोमीटर होगी इसको लेकर इंजिनियर ने बताया कि 24 फ्लाई ओबर की चौराय होगी वाश 24 फ्लाई की होगी सोग्रा कॉलेज से आगे जाने वाले बाहन इस पर सीधे चपड़ सके इसके बीच में कोई सीड़ी नहीं होगी इसके निर्मान काज के लिए अभीड इजाइन बनाया जा रहा है इसका बाद यहाँ साफ हो जाएगा कि जमीन से इसके उचाई कितनी होगी साथ साथ यह भी टै होगा कि कितने फिल्डरों का इसमें इस्तमान किया जाएगा इधरे इंजिनियर नहीं यह भी बताया है कि दो पिल्डरों की बीच की दूरी 23 से 25 मीटर की होगी उन्होंने कहा कि भराव पर के पास पिल्डरों की दूरी होगी वो अधीक होगी और यहां पे जो दूरी होगी वह है 32 मीटर की दूरी होगी एक पूल से दूसरे पूल के बीच के बीच में इस निर्मान का आज को लेकर विभाद का मानना है कि फ्लाई ओभर को दो साल में बनाया जा सकता है इस कुलाई ओभर को लेकर भिहार राजपुल निगम के SDO ग्यान प्रकास ने बताया कि कुलाई ओभर निर्मान की बजह से यातायाद परहाविक नहीं हो, इसका पूरा ख्याल रखा जाएगा, इसको ध्यान में रखते हुए इसे जो है step by step काम किया जाएगा, यह भी बताया की फोर लाइन का काम मसली मंडी से सुरू किया जाएगा, इधर SDO ग्यान प्रकास ने सहर के लोगों से अपील करते हुए कहा है कि आप इस फुलाई ओभर निर्मान में सही योग करें ताकि फुलाई ओभर जल्दी से बन सके, साथे यातरियों का खास ध्यान रखा जाएग ऐसे में अब लोगों की उमीद है कि आने वाले दो सावर में यह फुलाई ओभर बन कर तैयार हो जाएगा और बिहार सरेत में जो जाम और महा जाम की जो समस्यावत्पन होती रही है उससे लोगों को अब जो है निजात मिल सकेगी बिहार और बिहार से जुड़ी और बेसे इन ख़बरों के लिए बने रहें दिहार में उचके साथ मुझे तुझे अजाज़त धन्यवाद